नमस्कार, मैं प्रियंका सिंह। फ्रेंड्स, आज बनाएँगे सूजी से बहुत झटपट वाली नाश्ता और बहुत हेल्दी भी। चलिए बनाना शुरू करते हैं। मीडियम साइज़ का बाउल है फ्रेंड्स, इससे रवा लेंगे दो कटोरी हमने लिया है, बहुत बारीक वाली रवा है फ्रेंड्स। ये इससे हम नाश्ता बहुत बढ़िया बनाएँगे, इससे नाश्ता बहुत बढ़िया बनता है। ये है आलू, एक आलू मैंने बड़ा साइज़ का, इसको मैंने कद्दूकस कर लिया है, कच्चा आलू है। ये है गाजर, दो गाजर है, इसको मैंने बारीक से कट कर लिया है। एक ऑनियन है बड़े साइज़ का, इसको भी मैंने कट कर लिया है बारीक। और ये धनिया है, धनिया को भी चॉप कर लेना है। ये टमाटो है, इसको भी बारीक काट लिए हैं। और ये है बीन्स, बीन्स को भी मैंने दो बीन्स लिया है, इसको भी बारीक हमने काट लिया है। ये है कॉर्न, कॉर्न थोड़ा सा इसमें ऐड करेंगे। और ये है चिल्ली, ग्रीन चिल्ली है, इसको मैंने दो ग्रीन चिल्ली लिया है, उसको भी बारीक इसमें काट के ऐड करेंगे। और ये है बेसन, बेसन हमने दो चम्मच इसमें ऐड करना है। हाफ चम्मच गरम मसाला पाउडर और हाफ चम्मच जीरा पाउडर यहाँ पे ऐड करेंगे। ये है जीरा पाउडर। अब हाफ चम्मच इसमें ऐड करेंगे हम हल्दी पाउडर और हाफ चम्मच नमक। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। और यहाँ पे क्या करेंगे, अच्छी तरह से थोड़ा मिक्स कर लेना है और चारों तरफ से चला लीजिए। और चलाने के बाद इसमें डालेंगे हम पानी। आप चाहें यहाँ पे तो दही भी डाल सकते हैं, लेकिन आज पानी डाल के बनाएँगे फ्रेंड्स। और यहाँ पे हम ना इनो का इस्तेमाल करेंगे फ्रेंड्स और ना ही हम बेकिंग पाउडर या सोडा के इस्तेमाल करेंगे, और ऐसे ही बनाएँगे फ्रेंड्स। और बहुत बढ़िया बनता है और बहुत हेल्दी भी है। और देखिए इसमें पानी ऐसे करके ऐड करना है और जो बचा हुआ बाउल में पानी है उसको भी सारा इसमें ऐड करेंगे। अच्छी तरह से चला लेना है। और सारा देखिए ये रवा हमारा देखिए कैसे कितना परफेक्ट है। अगर आपकी मोटी वाली सूजी है फ्रेंड्स तो उसको फुला के कम से कम 10 मिनट तक रखिएगा। ये बहुत बारीक वाली सूजी है, इसीलिए हमने फुलाने का इसमें वो नहीं किया। यहाँ पे हम पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे सारा सब्जी डाल के। पाँच मिनट के बाद हम फिर बनाएँगे। और ये देखिए कितना परफेक्ट हमारा डो बन चुका है। यहाँ पे क्या करेंगे, हम पाँच मिनट के लिए इसको रेस्ट के लिए रखेंगे फ्रेंड्स, पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं रखना है। और देखिए ये पाँच मिनट हो चुका है हमारा सूजी देखिए कितना बढ़िया है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे एक पैन लेना है और पैन में देखिए हल्का सा एक टेबल स्पून हमने ऑयल डाला है और यहाँ पे सेव डाला है, ये बेसन का है। उसके बाद ये बेसन का सेव हमने डाल के उसके बाद से ऊपर से ये जो डो हमने तैयार किया है वो डालेंगे। और देखिए इसको हम चीला भी बोलते हैं।
और देखिए कितना परफेक्ट ये देखने में लग रहा है फ्रेंड्स। यहाँ पे क्या करेंगे, हम ढक देंगे। ढक के कम से कम एक दो मिनट कम से कम ढक के रखेंगे। या गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम में नहीं रखना है, यहाँ पे लो पे रखी हूँ मैं। और ढक के देखिए ऐसे बनाना है और उसके बाद से ये ढक्कन हटा लीजिए और देखिए कितना बढ़िया नीचे के हिस्सा से ये हो चुका है। अब ऊपर से क्या करेंगे, इसको फिर ढक्कन लगाएंगे और ढक्कन लगा के फिर एक दो मिनट पकाएंगे। और देखिए फिर ये हमारा ये चीला एक बन के रेडी हो चुका है। और यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, आप बड़ा भी चीला बना सकते हैं और छोटा भी बना सकते हैं। ये बड़ा मैंने बना के आपको दिखाया। यहाँ पे देखिए हम छोटा बना रहे हैं। यहाँ पे जो सेव है हम
उसको चार जगह रखेंगे और चार जगह देखिए ऐसे रखना है। रखने के बाद जो हमने बैटर तैयार किया है उसको क्या करेंगे, कलछे में लेंगे और लेके और ये सेव के ऊपर ऐसे रखना है। कलछे से सही से नहीं हो रख पा रहा है फ्रेंड्स तो आप चम्मच से ऐसे रख लीजिएगा, चम्मच से बहुत बढ़िया होता है। और सेव भी एक साइज का होगा, यानी आपका चीला एक साइज का बनेगा। और देखिए ऐसे करके और हल्का हल्का ऊपर से प्रेस करना है, ज़्यादा नहीं करना है। और देखिए ऐसे रख के चारों तरफ से ऐसे प्रेस करना है। ऊपर फिर क्या करेंगे, सेव लेके हल्का हल्का डाल लेंगे। और सेव डालने से चीले पे फ्रेंड्स से लुक भी बहुत बढ़िया आता है और टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है। अगर आप चाहें तो डाल सकते हैं सेव, नहीं तो नहीं भी डाल सकते हैं सेव। यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए ये नीचे के साइड से हो चुका है चीला हमारा और ऊपर के साइड से इसको पकाना है। और देखिए कितना बढ़िया ये ऊपर के साइड से हो चुका है। इसको ऐसे पलट लीजिए सारा। अब ये सारा हमने पलट लिया है और नीचे के साइड से भी इसको चीले को पका लेंगे। और देखिए कितना बढ़िया ये नीचे के साइड से भी हो चुका है। अब इसको सारा चीला हम निकाल लेंगे। आपको साइज़ जो देना है चीले का फ्रेंड्स आप दे सकते हैं। और रावा चीला देखिए हमारा बन के रेडी हो चुका है और कितना बढ़िया लग रहा है फ्रेंड्स। आप चाहें तो हरी चटनी से भी खा सकते हैं, लाल वाली चटनी से भी खा सकते हैं और चाय के साथ भी बहुत यमी और टेस्टी लगता है फ्रेंड्स।
सुबह का नाश्ता हो या शाम का नाश्ता हो फ्रेंड्स, और या लंच हो, लंच में भी आप बच्चों को दे सकते हैं। ये protein से भरा हुआ है रवा चीला, काफ़ी सब्जी का इसमें मात्रा है। आप चाहें तो जो सब्जी नहीं पसंद वो स्किप कर सकते हैं यहाँ पे, और आपको जो सब्जी पसंद है वो ऐड कर सकते हैं। आप गोभी भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद है वो सब्जी आप इसमें डाल सकते हैं। मेरा वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कमेंट बॉक्स में लिख कर भेजना बिल्कुल मत भूलिएगा मेरा रेसिपी आपको कैसा लगा।
नेक्स्ट वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे अलग रेसिपी के साथ। बाय बाय दोस्तों।